अगर आप कहीं से भी अगर जैसे अगर आप यूपी के हैं और साओधी में आपकी फ्लाइट जिद्दा टू लखनाव हो रही है तो जिद्दा का इयरपोर्ट काफी चेंज हो चुका है यह देखो नया हो गया है पूरा मतलब आप देख पा रहे होंगे काफी चेंज हुआ ह है जिद्दा के एयरपोर्ट पे हैं तो आप यहां आने के बाद बिल्कुल ही कन्फ्यूज ना हूं हम आपको बता रहे हैं कि मतलब आपको यहां से कैसे निकलना जो बोड दिख रहा होगा आपको यह जो बोड दिख रहा है इस पर लिखा होगा एट 27 37 27 यह सब लिखा है तो अगर आपका जिद्दा से जो है लखनौ एयरपोर्ट के लिए है तो हम आपको दिखा रहे हैं तो यह आप देख आ रहे होंगे कि मतलब जैसे जो है कि यह मतलब जो बोड लिखा हुआ है तो फ्लाइट जो है अक्सर जो है लखनौ की फ्लाइट A27 पे ही लगती है तो इस तरह का बोड देख करके आप जो इस पे तीर लगा होता है तीर को देखते हुए आप A27 पे जो है जा सकते हैं और A27 काउंटर पे जाने के बाद में आपको नीचे जाना पड़ेगा उसके बाद जो है आपको महां से लखनौ की फ्लाइट मिलेगी और आप कहीं से भी आ रहे हैं तो यहां घबलाने की बिल्कुल जरूरत नहीं है आप सिर्फ अपना टोकन नमबर देखें और देखते हुए जिस काउंटर का बता रहा है उस काउंटर पे आप जाएं कभी भी प्रॉब्लम नहीं होगा यहां बिल्कुली घबलाने की जरू जरूरत नहीं है तो आप उम्मीद करता हूं कि आपके समझ में आएगा और आप यहां कंफ्यूज नहीं होंगे और आप देख पा रहे होंगे पहले से काफी खुब्सूरत हो गया है यह जिद्दा का यह अर्पोट है आप वीडियो में बंदे रहे हैं और वीडियो को लास्ट तक देखे हैं आप देख पा रहे होंगे वहां आपको बैठना होता है हम आपको लेकर चल रहे हैं वेशी तरफ या त्रीपरतिछाले के तरफ आप देख पा रहे होंगे काफी अच्छा हो गया है यहां का जो है सिस्टम आप देख पा रहे होंगे यह देखें, यहां से जो है, लिफ्ट का भी सिस्टम है, जो है, काफी अच्छी जगें है, बहुत पहले से बहुत खुबसूरत बना दिया है, यह जो है, तो यह देखें, लिफ्ट से जा रहा है का अदमी,